हेलो एवरिवन, वेलकम तो आचैनल लॉलस्ट, मैसल रितिक, फाइनल एर लॉस्टुएंट फाइकल्टी ओफ लॉट डियू और टोड़े विट बी कॉंटोनिंग आवर सीरीस ओ लैंदमार्क जज्जमेंट और सी एर पीसी विदी केस टाइटल श्रीक गुरु बक्ष सिंग सिभ्या वसेस, स्टेट और पंजाब शलिए सबसे पहले इस केस के फैक्स को समझते हैं इस केस में जो अपैलेंट होता है, वो जो पंजाब गोर्मेंट होती है, उसमें एक मिनिस्टर होता है और ना उनके और साथ साथ में बाकी कुछ लोगों के अगेंस ना ग्रेव एलिगेशन लगे होता है किस चीज के पॉलिटिकल करप्शन के और अंड्यू यूज उप आवर के तो कही ना कही उन्हें अप्रेंजन हो जाते कि उन्हें अर्स किया जाने वाला है और इसलिए वो पंजाब और हराना हाई कोर्ट में अंटिस्पेट्री बेल के लिए अप्लाइ करते हैं अंडर सक्षन 438 और ओफ यार्पीसी है लेकिन हाई कोर्ट में उनकी बेल की अप्रिकेशन रिजाक्ट हो जाती है इसलिए उन्हें सुप्रीम कोड आना पड़ता है अंडर स्पैशल ली पूटिशा पैटिशन वरी तो इसकेस में इस्प्रीम कोड कुछ ऑब्जर्वेशन करती है चलिए उन्हें एक करके पढ़ते हैं पहले तो इसमें कोड बोलती है कि अगर कोई प्रोविजन है जो इंडिविजियल लिबर्टी की बात कर रहा है जैसे आर्टिकल 21 हो गया तो उसकेस में अगर कोई स्पैसिफिक प्रोविजन नहीं है जो उसको कटेल करने की बात कर रहा है तो इंडिविजियल लिबर्टी क हो जाता है और यह इसका पहला पॉइंट था दूसरे पॉइंट में कोड कहते कि ना जो फाइलिंग ऑफ एक कंडिशन प्रिसीडेंट नहीं है जब भी आप सेक्शन 438 में एंटिसीपेटरी बेल के लिए अप्लाई कर रहे हो इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी आप एंटिसी आजा सकता ह्गरे जैने कि नहीं हो तो अप उसकेस इसमें आंटिसीपेटरी बेल के लिए अपलाई कर सकते हो और यही आपार-बृ करेंद सम्हें सड़्री हैं अ सब इसमें फर्ड पॉइंट जो कोड बोलते कि सब्सक्राइब करने के लिए हमारे चैनल को फॉलोव कर सकते हो थैंक्यू